नमस्कार दोस्तों, correct study point and motivation में आपका स्वागत है। आज मैं हाजिर हुआ आपके सामने एक बहुत ही बेहतरीन टॉपिक लेके, जो कि TET, CTET, state, मतलब कि कोई भी टेट का एग्ज़ाम होता है, मतलब टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट का एग्ज़ाम होता है, सब में यहाँ से क्वेश्चन ज़रूर पूछे जाते हैं आपके। ये आप हमारा टॉपिक रिलेटेड है कुछ पठन विकार से, कुछ साइकोलॉजिकल विकार से। तो देखिए, अधिगम अक्षमता है ये। अधिगम अक्षमता होती क्या है? अधिगम अक्षमता में कुछ बालकों में भाषा संप्रेषण संबंधी विकार व कुछ पढ़ने संबंधी तथा कुछ लिखने संबंधी कठिनाई और गणितीय संबंधी कठिनाइयाँ उत्पन्न हो जाती हैं, इसे हम अधिगम अक्षमता कहते हैं। मतलब कि भाषा संप्रेषण या फिर पढ़ने में या फिर लिखने में या फिर कैलकुलेशन करने में जब प्रॉब्लम्स आती है तो हम इसे, इन प्रॉब्लम्स को अधिगम अक्षमता बोलते हैं। मतलब कि अक्षमता एक होती है क्षमता, दूसरी है क्षमता, मतलब कि कार्य करने की क्षमता उस क्षेत्र में नहीं रह जाती है, समाप्त हो जाती है या कम हो जाती है। तो आइए देखते हैं ये विकार कौन-कौन से होते हैं। देखिए, मौखिक विकार, पठन विकार, लेखन विकार और गणितीय विकार, चार टाइप के विकार आ, आपको देखने को मिलते हैं और इन्हीं में से आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो हम आ, सबसे पहले बात करेंगे गणितीय विकार की। देखिए, गणितीय विकार को हम डिसकैलकुलिया कहते हैं। कैलकुलिया, देखिए कैलकुलेशन शब्द से बना है। कैलकुलेशन मतलब गणना, और गणना किसकी करेंगे? गणित की। तो जाहिर सी बात है कि अगर गणितीय विकार है तो उसे हम डिसकैलकुलिया बोलते हैं। यहाँ कैलकुलिया को आप केवल ध्यान में रखिएगा, ये कैलकुलेशन से संबंधित शब्द है और ये गणितीय विकार में जो है, अगर गणितीय विकार की बात की जाती है तो वहाँ हम डिसकैलकुलिया की बात करेंगे, ठीक है। इसके बाद फिर हम बात करेंगे लेखन विकार की। लेखन विकार, लेखन का मतलब होता है जैसे कोई ग्राफ आपने खींचा ना, तो सबसे बड़ी बात तो यह है कि लेखन विकार अगर है तो उसमें ग्राफिया जुड़ा हुआ होगा, ग्राफिया या प्रेक्सिया, जैसे ग्राफिया, डिसग्राफिया, एप्रेक्सिया, प्रेक्सिया है ना। तो ये ग्राफिया और प्रेक्सिया मतलब ग्राफ जब हम बनाते हैं तो ग्राफ बनाने का मतलब क्या है कि कुछ तो लिख रहे हैं। तो इस तरह से लेखन विकार में ग्राफिया या प्रेक्सिया, ये दो चीज़ें जरूर आएंगी। मतलब कि अगर लेखन विकार है तो ग्राफिया, डिसग्राफिया, अप्रेक्सिया, प्रेक्सिया, ठीक, प्रेक्सिया और ग्राफिया, ये दो चीज़ें जरूर आपको मिलेंगी। इसके बाद बात करेंगे पठन विकार की। पठन विकार में है लेक्सिया, डिसलेक्सिया। देखिए, लेक्सिया मतलब लेक्चर, लेक्चर मतलब पढ़ना, ठीक है। तो पढ़ना मतलब कि अगर नहीं पढ़ पा रहे हैं, लेक्चर नहीं दे पा रहे हैं, तो जाहिर सी बात है कि पठन विकार होगा। अब दूसरे टाइप से हम समझते हैं कि जैसे क्या होता है कि एक शब्द इसमें है लक्स, ठीक है, हम इसको हम लोग जान रहे हैं तो आ, क्या पढ़ेंगे, लक्स पढ़ेंगे। लेकिन जो इसको नहीं समझ रहा है, जैसे छोटा बच्चा है, तो वो क्या पढ़ेगा, लुक्स पढ़ेगा।
और जब लुक्स पढ़ेगा तो ये क्या होगा, पठन विकार होगा, ठीक है। तो पठन विकार में क्या होगा कि लेक्सिया मतलब डिसलेक्सिया, लेक्सिया या डिसलेक्सिया पठन विकार है। इसके बाद हम बात करेंगे मौखिक विकारों की। तो मौखिक विकार जो होता है, मौखिक विकार मतलब कि जैसे आपने बहुत से छोटे जब आप रहे होंगे तो मौखिक परीक्षाएं भी दी रही दिए होंगे। मौखिक मतलब कि वही भाषा संप्रेषण संबंध रखता है, और पठन आपका डिसलेक्सिया, ठीक। तो मौखिक विकार में अफेजिया, डिस्फेजिया मतलब इसमें फेजिया आएगा, मौखिक में फेजिया आएगा, ये ध्यान देना है आपको। बस यहाँ से आप पकड़ लेंगे ना तो फिर आपको कभी नहीं भूलने वाला है ये। देखिए फेजिया। इसके बाद फिर अन्य में जो आता है वो आपका देखिए दो नए जुड़ गए हैं, जिसमें डिस्थीमिया और डिस्मॉर्फिया। डिस्मॉर्फिया क्या है, या मनोविकार है, और डिस्थीमिया क्या है कि तनाव की गंभीर अवस्था। अगर तनाव जैसे टेंशन लेते हैं ना लोग और उस गंभीर अवस्था में चले जाएं तो उसे हम डिस्थीमिया बोलेंगे। और डिस्मॉर्फिया में क्या बोलेंगे, या मनोविकार है जिसमें भ्रम होता है कि अंग छोटे व अपूर्ण हैं एवं मानसिक विकार। मतलब कि आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि किस मनोविकार में ये फील होता है, ये भ्रम होता है कि अंग छोटे एवं अपूर्ण हैं, तो ये डिस्मॉर्फिया मतलब कि डिस्मॉर्फिया के अंतर्गत ये आता है। और डिस्थीमिया में, डिस्थीमिया क्या है कि ये तनाव की गंभीर अवस्था है और ये एक प्रकार का मानसिक विकार है। दोनों ही एक प्रकार के मानसिक विकार हैं, इसमें कोई भी दो राय नहीं है। इसलिए देखिए आपने पढ़ा पठन विकार, लेखन विकार, भाषा संबंधी विकार, गणितीय विकार, और ये अन्य में तनाव की गंभीर समस्या मतलब कि डिस्थीमिया और डिस्मॉर्फिया, ये सब मनोविकार हैं। ऐसे ही आप बने रहिएगा हमारे साथ, हम आपको टेट के इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस बताते रहेंगे। मतलब कि हम ऐसे टॉपिक लेके आएंगे जहां से आपका एक या दो क्वेश्चन या एक या दो नंबर आपका फिक्स होने वाला है। ओके, thank you, मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुरा।